क्या जानवी कपूर ने फिर थामा 6 साल पुराने प्यार का हाथ अमबानी की पार्टी में पहुची थी एक्स बॉइफिन के साथ अब इन सारी बातों का होना तो लाजमी ही है आखर इन बातों को तूल देनी वाली भी कोई और नहीं बलकी बॉलिविट की धड़क गर्ल जानवी कपूर ही है यूदो लंबे समय से जानवी की रिलेशनशिप स्टेटस को सिंगल ही बताया जा रहा है लेकिन अब लगता है कि जानवी एक बार फिर सिंगल से मिंगल हो गई है वो भी अपने ही पुराने इश्क के साथ जी हां अकसर ऐसा कहा जाता है कि पहला प्यार कभी नहीं भुलाय जाता कुछ ऐसा ही हाल जानवी का पूर का भी होते हुए नजर आ रहा है आखर जानवी को हाल ही में उनके एक्स पोईफिन के साथ जो देखा गया है तब ही से खबरों का बाजार गरम हो गया है कि जानवी की लाइफ में उनके पुराने प्यार की एंट्री हो गई है अब जानवी की एक्स पोईफिन के बारे में आपने भी कई बार सुना तो होगा ही आखिर इनका तालोग मुंबई के राजनितिक परिवार से जो है ये कोई और नहीं बल की शिखर पहाडिया है जो की महराश्र के पूरु मुख्यमंतरी शुशील कुमार शिंदे के नाती है दर जानवी के साड़ी में देसी अवतार ने खूब लाइम लाइट पटोरी वहीं इसके अलावा भी एक बात और चर्चा में रही वो था जानवी के साथ-साथ उनके एक्स पोईफिन शिखर पहाडिया का यहां पहुचना इस बात का सबूत पार्टी की कुछ इंसाइट तस् पहुचे ऐसे में एक बार फिर बस बन गया है कि जानवी ने पुराने प्यार का हाथ थाम लिया हैं मीते काफी समय से दोनों एक दूसरे के साथ दिखाई दे रहे हैं दोनों साथ में वेकेशन पर भी गए थे वहीं कुछ मीड़े रिपोर्ट्स में ऐसा भी कहा जा रहा है कि जानवी और शिखर ने कुछ महीने पहले एक बार फिर से एक दूसरे से बात करना शुरू किया और फिर कुछ समय बाद उन्होंने वापस साथ आने का फैसला किया। उनकी एक तस्वीर वारल हुई थी जिसमें वे आक्रोस को किस करते ही नज़रा रहे थे। वहीं जानवी का पूर जब कॉफी विद करन सेवन में नज़रा आई थी तो उन्होंने शिखर पहाड़या के साथ रिलेशन्शिप की बात को स्वीकार किया था। बहराल अब इन दोनों का एक साथ एक ही पार्टी में इतने करीब होकर नज़राना तो इस बात की ओर ही इशारा दे रहा है कि उनका पाचप हो गया है। युरण बरीपोर्टी है।